आज हम बात करते हैं Vedic Maths की एक और सूत्र के बारे में, जिसका नाम है शेषे अंकेन चरमेन, जिसे remainder by the last digit भी कहा जाता है। अब देखिए ये फॉर्मूला कौन से क्वेश्चंस में यूज होता है, इसकी क्या कंडीशन है। It helps in finding value of fraction whose denominator is 7। अगर कोई fraction है हमारे पास जिसका denominator 7 है तो वहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। जैसे one by seven, three by seven, four by seven, इस तरह के कोई भी फ्रैक्शंस हैं उसको हम इजीली कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं वो हम इस मेथड के से करेंगे। चलिए देखते हैं। इसके लिए हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी। पहले इधर हमने लिखा क्वोशेंट, इधर लिखा रिमाइंडर, यहाँ हमने आर इंटू सेवन मीन्स जो हमारा रिमाइंडर आएगा उसको सेवन से मल्टीप्लाई करके इधर लिखना है और इस तरफ हम अपना fraction लिख लेंगे। अब देखिए सबसे पहले हमारे पास fraction है one by seven. First step क्या है, पुट अ ज़ीरो। तो पहला स्टेप है पुट ज़ीरो, तो ऊपर हमने ज़ीरो लगा दिया, ये टेन बाई सेवन बन गया। तो हम इधर लिख लेते हैं टेन बाई सेवन। अब हमने इस टेन को सेवन से डिवाइड करना है, अब वन को नहीं करना है, टेन को करना है। और जो क्वोशेंट आएगा वो यहाँ लिखना है, रिमाइंडर को यहाँ लिखना है। देखिए टेन को सेवन से करेंगे, ये ओरली भी हम कर सकते हैं। सेवन वन ज़ा सेवन, तो सेवन वन ज़ा सेवन करेंगे, रिमाइंडर कितना बचेगा थ्री, वो इधर आ गया। अभी हम फिलहाल ये दो ही कॉलम फिल करेंगे। अब रिमाइंडर थ्री है तो अब ये थ्री इधर आ जाएगा। अब आपने थ्री को सेवन से करना है, एक्चुअल में थ्री को नहीं करना, थर्टी को करना है, क्योंकि ज़ीरो हम साथ में लगाते जाएँगे रिमाइंडर के। ये हमें कब तक करना है, जब तक कि हम इसी वाली पोजीशन पे ना आ जाए फिर से, तो हमें तब तक ये डिवीजन करनी है। अब थर्टी को सेवन से करेंगे, सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty nine, thirty, remainder is two. अब ये टू इधर आ गया, ये इधर आते रहेंगे नेक्स्ट करके, जैसे ये थ्री इधर आ गया था इस तरह से। Twenty by seven, seven to ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर इज सिक्स। अब ये सिक्स इधर आ जाएगा, ये बन जाएगा sixty by seven. Seven eight ज़ा फिफ्टी सिक्स और फोर रिमाइंडर, फिर फोर इधर आ गया forty by seven. Seven five ज़ा थर्टी फाइव, फाइव रिमाइंडर, फाइव फिर से इधर आ गया fifty by seven, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, वन रिमाइंडर, वन इधर आ गया टेन बाई सेवन। अब ये देखिए ये जो टेन बाई सेवन है जो हमारे पास स्टार्टिंग में था ये फिर आ गया है। इसका मतलब ये सारे स्टेप्स फिर से रिपीट होंगे और उसके बाद फिर से रिपीट होंगे, तो हम इसके आगे सॉल्व नहीं करेंगे, हम उसमें बार लगा देंगे। तो हमारे पास ये रिमाइंडर्स आए।
अब हमने क्या करना है, जो हमारे पास रिमाइंडर आया उसको सेवन से मल्टीप्लाई करके इधर लिख लेना है। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, वन सेवन ज़ा सेवन। तो देखिए हमने अपना ये लिख लिया। अब देखिए शुरू में आपको बताया था इसका नाम है remainder by the last digit. तो मतलब हमने जो क्वेश्चन सॉल्व करना है उसका जो आंसर है वो हम कहाँ से निकालेंगे, जो रिमाइंडर के लास्ट डिजिट के नंबर्स हैं वहाँ से। तो देखिए अब हमारे पास इस रिमाइंडर के लास्ट डिजिट में क्या क्या आया, ये वाली लाइन वंस प्लेस के one four two eight three, और ये क्या है, क्या हम इसे लिखेंगे? हाँ, क्योंकि यहाँ तक तो हमने करना ही है, इसके बाद के स्टेप हमने नहीं करना है वो, क्योंकि वो रिपीट होंगे। देखिए हमारा आंसर आ जाएगा वन बाई सेवन इक्वल्स हो जाएगा जीरो पॉइंट। अब हमने ये कॉर्नर के नंबर्स लिख लेने हैं सारे, one four two eight five seven. इसके ऊपर हम बार लगा देंगे क्योंकि सेवन के बाद फिर से कौन सा नंबर रिपीट हो जाएगा, ये वाला, फिर से ये आ जाएगा, फिर ये आएगा, इस तरह से अब ये रिपीट होता जाएगा। तो बार मीन्स कि यहाँ तक नंबर आने के बाद फिर से यही नंबर दोबारा से रिपीट होते रहेंगे, कीप ऑन रिपीटिंग। तो हमारा वन बाई सेवन जो है वो हमने इस तरह से सॉल्व कर लिया है। तो बहुत ही ईजी मेथड है, कोई भी fraction आप इससे सॉल्व कर सकते हैं, पर स्पेशल केस क्या है कि denominator में सेवन होना चाहिए तभी हो सकता है ये। Thank you.